हम मेंसे कुछ लोग निराश हो जाते हैं और ये सोचने लग जाते हैं कि जीवन में उनसे कोई काम नहीं हो सकेगा वो कुछ भी करने के योग्य नहीं है पर ऐसा नहीं होता हमेशा याद रखना कि संसार में ऐसा कुछ भी नहीं जो योग्य ना हो कोई ऐसा अक्षर नहीं जो किसी मंतर का भाग ना हो कोई ऐसी जड़ी बुटी नहीं जो औशद्धी ना हो इस संसार में ना ही कुछ व्यर्थ है ना ही अयोग्य हमें अयोग्य बनाती है हमारी सोच जब एक दर्वाजा बंध हो जाता है तो दूसरा अपने आप खुल जाता है पर हम बंध दर्वाजे को ही लंबे समय तक निराशा से देखते रहते हैं हमें वो दर्वाजा दिखाई ही नहीं देता जो हमारे लिए खोला गया है बस अपना करम करते जाओ फल इश्वर पर छोड़ दो वो कभी हमें निराश नहीं करेंगे याद रखना तीन तरह के लोग ही अच्छे होते हैं एक वो जो संसार से विदा हो गए दूसरा वो जो अभी संसार में आया ही नहीं और तीसरा वो जिससे हमारा कोई लेना देना नहीं जो होना होता है वो होके ही रहता है और जो नहीं होना होता, वो कभी नहीं होता, जिसके मन में ये विचार हमेशा रहता है, उसे कभी चिंता नहीं सताती, ना ही आप अपने आपको गले लगा सकते हैं, और ना ही अपने कंधे पर सर रखके रो सकते हैं, एक दूसरे के लिए जीने का नाम ही जिन्दगी है, जो लोग आपकी बुराई करते हैं, वो सदा ही करते रहेंगे, चाहे आप अच्छा करो या बुरा, इसलिए शान्त रहकर अपना करम करते रहो, निंदा से मत घबराओ, निंदा उसी की होती है, जो जिन्दा है, मरने के बाद तो सिर्फ तारीफ होती है जिन्दगी में सादगी अपनाओ, जितनी सादा आपकी जिन्दगी होगी, उतनी ही आपकी परेशानिया कम होंगी गरीब होते हुए भी दान देना, गुसे में सच बोलना, और ताकत होते हुए भी माफ कर देना, ये सब गुन महान इंसान की निशानिया है गरूर जब बेतहाशा हो तो कैसे ना तमाशा हो चलो नेकी के कुछ बेर चुन ले कल अपने काम आएंगे हम सब की जूपड़ी में भी कभी तु राम आएंगे पेड जितना उचा होगा उसका साया उतना ही कम होगा इसलिए उचा बनने की बजाए बड़ा बनने की कोशिश करो उचे कद की बजाए किरदार उचा बनाने की कोशिश करो आप दूसरों के रास्ते की रुकावटें दूर करते जाओ आपकी मन्जिल का रास्ता खुद खुद बनता जाएगा मिट्टी से गहरा रिष्टा रखो क्योंकि आखिर में सब मिट्टी है कुछ मिट्टी सदा अपने पास रखो मिट्टी पर पकड मजबूत रखो क्योंकि कुछ बातों का हल सिर्फ यही है कि उन पर मिट्टी डाल दे जाए अपने प्रिफ यही तक बातों कि अवाचिछ अप्सक्राइब कर दोस्ता रखो